आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Dash is the area of maximum selective reabsorption. पूछा गया है कि कौन सा एरिया ऐसा है किडनी या फिर नेफ्रॉन के अंदर जहाँ पे क्या होता है कि सबसे ज्यादा रीएब्जॉर्प्शन होता है। तो नेफ्रॉन का जो पार्ट सबसे ज्यादा रीएब्जॉर्ब करता है वो है पीसीटी, जिसको हम लोग प्रॉक्सिमल कॉन्वोलेटेड ट्यूब्यूल के नाम से जानते हैं। प्रॉक्सिमल कॉन्वोलेटेड ट्यूब्यूल। और यहाँ पे क्या होता है, तो अगर इनके स्ट्रक्चर्स को देखा जाए तो पीसीटी का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें माइक्रोविलीज जो होते हैं वो बॉर्डर में पाए जाते हैं, और यही माइक्रोविलीज जो है वो ऐसे इनवेजिनेशंस क्रिएट करते हैं जिससे कि जो सरफेस एरिया होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाते हैं। और जैसे ही सरफेस एरिया इंक्रीज कर जाता है वैसे ही रीअब्जॉर्प्शन का जो प्रोसेस है वो भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाता है inside the cells of PCT. और जो जो चीज़ यहाँ से रीअब्जॉर्ब होता है वो है बेसिकली ग्लूकोज, साथ में वाटर जो है ये भी बहुत ह्यूज अमाउंट में रीअब्जॉर्ब होते हैं। साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि जो फिल्टरेट्स होते हैं जैसे कि स्मॉल अमाउंट में सॉल्ट, ये भी रीअब्जॉर्ब होता है from the proximal convoluted tubule. और बेसिकली देखा जाए तो इनका जो एरिया होता है वो सबसे ज्यादा बड़ा होता है बाकी सबसे। और अगर देखा जाए नेफ्रॉन का सबसे छोटा एरिया तो वो होता है डीसीटी यानी डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये सबसे छोटा एरिया होता है जहां सिर्फ रीअब्जॉर्प्शन ऑफ एनएसीएल यानी सॉल्ट देखा जाता है। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा पीसीटी यानी प्रॉक्सिमल कॉन्वोलेटेड ट्यूब्यूल।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।